भोपाल में कोरोना संक्रमण के लगातार बढ़ते मामलों के बीच एक सुकून देने वाली खबर आई है। शहर के सबसे बड़े बंसल अस्पताल ने आज से ही अपना कोविड सेंटर शुरू कर दिया है, जिसमें कोरोना पॉजिटिव मरीजों को बेहतर इलाज मिलेगा। बंसल अस्पताल ने होशंगाबाद रोड स्थित सकलेचा अस्पताल में अपना ये कोविड सेंटर शुरू किया है। कोरोना मरीजों को इस कोविड सेंटर में बिल्कुल घर जैसा माहौल मिल रहा है, जिससे वो कोरोना से अपनी जंग जीत सके। बंसल न्यूज से खास बातचीत में डायरेक्टर स्कंद त्रिवेदी ने अस्पताल की खासियत बताई।
बंसल कोविड सेंटर में आ, अलग क्या है? अगर मैं आपसे जानना चाहूँ कि तमाम जो चीज़ें हैं, एक प्रोटोकॉल है इस ट्रीटमेंट, इस बीमारी से ट्रीटमेंट का, लेकिन एक होलिस्टिक अप्रोच की बात जैसा मैंने शुरू में कहा था, किस तरह से ये सेंटर एक अपनी इमिनेंट पहचान के साथ सामने आएगा?
शरद जी, जैसा कि समाज में हम देखते हैं कि हर वर्ग, वर्ग से मेरा मतलब है आय वर्ग, उनकी आशाएँ अलग-अलग होती हैं।
जी। जी। जी।
और जो मध्य प्रदेश सरकार या भारत सरकार है वो एक सीमित उड़ान तक ही उन सब की मदद कर सकती है।
बिल्कुल।
लेकिन जो बहुत हाई इनकम ग्रुप के लोग हैं, मिडिल इनकम ग्रुप के लोग हैं, वो प्रायः सरकारी संस्थानों में जाना पसंद नहीं करते हैं क्योंकि वहाँ शायद प्राइवेट वार्ड अच्छे नहीं हैं या नहीं हैं, तो वो वहाँ जाके परेशान महसूस करते हैं।
जी।
तो जो कि मैं नहीं समझता कि सही है कि गलत है, कहना मुश्किल होगा, लेकिन जब किसी को हफ्ते दस दिन तक रहना है तो वो चाहेगा कि वो सहज रहे, अपने आप को एट होम महसूस करे। तो इतने छोटे से समय में, जो कि सिर्फ पाँच दिन का समय था, उसमें हमने कोशिश की है इस सेंटर में एक घर की फीलिंग देने की।
जी। हम्म।
जैसे कि जो मरीज बहुत ज़्यादा बीमार है उनके लिए ग्यारह बेड का इंटेंसिव केयर यूनिट है, बाकी लोगों के लिए तीन कमरे, ती, तीन बेड का कमरा, चार बेड का कमरा, दो बेड का कमरा, एक बेड का कमरा, इस तरह से किया है जिससे कि वो लोग एट होम फील कर सकें।
हम्म।
क्योंकि मुझे दुख होता है जब मैं देखता हूँ या सुनता हूँ कि कोविड पॉजिटिव पेशेंट था, उसने सुसाइड कर लिया।
हम्म।
वो इसलिए हुआ क्योंकि शायद उसको कोई सही ढंग से उसको समझा नहीं पाया कि निन्यानवे दशमलव पाँच परसेंट से ज़्यादा चांसेस है कि आप तो ठीक होके घर जाओगे।
जी।
तो इन सब चीज़ों को ख्याल में रखते हुए जहाँ पर हम साइको एजुकेशन दे सकें सारे मरीजेस को, उनको हम एक परिवार की फीलिंग दे सकें, उनको एक three to four star hotel की फीलिंग दे सकें।
जी।